आप सभी की सेहत को फिट रखने के लिए चलिए आज एक और रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि बहुत ही हेल्दी है, प्रोटीन से एकदम भरपूर है दोस्तों, जिसे आप अपने breakfast में ही बना सकते हो, चाहो तो कभी आप अपने डिनर में भी बना सकते हो, चाहो तो कभी अपने लंच में भी बना सकते हो। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है इसे बनाने का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं बात कर रही हूँ आज की जो रेसिपी है हमारी सत्तू oats चीले की। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा और मज़ेदार चीला बनता है। तो इसमें मैंने क्या लिया वो भी आपको झटपट से बता देती हूँ दोस्तों। तो चलिए, मैंने इसमें लिया है एक कटोरी गेहूं का आटा, आधा कटोरी oats जिसे मैंने पीस लिया था मिक्सर में, पाउडर कर दिया था इस बार मैंने, और सत्तू पाउडर मैंने बाज़ार से लिया था। सत्तू पाउडर से मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ ट्राई की है, एक एक करके धीरे धीरे करके Disha's Hub में सब शेयर करती रहूँगी। तो बने रहिए Disha's Hub में इस तरह की हेल्दी और टेस्टी डिलीशियस स्नैक्स अलग अलग वैरायटीज़ के लिए फॉलो करते रहिए। तो देखिए हमारा जो चीला है आज का कितना अच्छा और शानदार बना है, ये देखिए। तो इस तरह से मैंने जो भी था मैंने यूज़ किया, मैंने इसमें सब आ, मसाले भी सारे डाले, मतलब चिली फ्लेक्स डाला। तो आटे में मैं आपको बता दिया, जैसे कि मैंने आ, एक कटोरी गेहूं का आटा लिया था इसमें, और आधा कटोरी मैंने इसमें oats का आटा लिया था, और आधा कटोरी सत्तू का आटा लिया था। सत्तू में दोस्तों बहुत प्रोटीन होता है, भर भर कर, मतलब गर्मियों में तो सत्तू खाना बहुत अच्छा होता है। कहते हैं सत्तू की स्मूदी भी अच्छी होती है, एक दिन वो भी मुझे ट्राई करना है। और ख़ास करके गर्मियों में जो चटनी वगैरह, पुदीना होता है, पुदीना हमारे शरीर के लिए अच्छा होता है। पुदीने की चटनी, फ्रेश पुदीना लीजिए बाज़ार से, एकदम मस्त मॉर्निंग में जाइए, फ्रेश फ्रेश पुदीना लेकर आइए, उसकी चटनी बनाइए। तो इस चीले के साथ वो चटनी बहुत अच्छा लगता है। बाकी उस चीले के आटे में मैंने थोड़ा सा एक ओनियन डाल दिया, थोड़ा करी पत्ता डाल दिया, चिली फ्लेक्स डाल दिया, और मेरे पास एक गाजर था तो वो भी मैंने उसे ग्रेट करके डाल दिया, बीट रूट ग्रेट करके डाल दिया। इस तरह से मैंने एक बहुत ही हेल्दी और यम्मी चीला बना लिया। देखिए चीले में, चीले का सबसे फ़ायदा तो ये होता है कि इसमें एकदम कम ऑयल पड़ता है, बहुत ही कम तेल में हम एकदम मतलब एक अच्छा सा breakfast हो या कुछ भी हो, और पेट भी भर जाता है। हम बस दो से चार चीला खा लें, हमारा पेट एकदम से भर जाएगा। और मेन बात है कि हम इसमें अपने मनचाहा मनचाहा प्रोटीन रिच, विटामिन्स रिच, मतलब बहुत सारी चीज़ें डाल सकते हैं। इसमें हम पनीर डाल सकते हैं, जो घर में अवेलेबल हो वो हम डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें इसी तरह मैंने भी देखिए चिली फ्लेक्स डाल दिया था, थोड़ी हरी मिर्च, थोड़ा हरा धनिया। हरा धनिया हर चीज़ों में भर भर के डालिए, मैं हमेशा बोलती हूँ हरा धनिया हो, पालक हो, अगर ये सब चीज़ें हम चीले में डाल देंगे ना तो चीले में कुछ ऐसा टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। टेस्ट आपको बिल्कुल वैसा ही लगेगा, लेकिन आपके अंदर प्रोटीन की एक से दो वैरायटी चले जाएगी। और मेन उसमें क्या होता है ना, तेल भी बहुत कम पड़ता है। अच्छा, बाकी रही नॉर्मल इंग्रेडिएंट्स, जैसे कि अजवाइन हो गया, जीरा हो गया, सौंफ हो गया, करी पत्ता, ये सब चीज़ें मैं हमेशा ही डालती हूँ चीला में। तो अगर कुछ घर पे बच, और एक चीज़ मैं वो भी करती हूँ, कभी कोई रात की दाल बच गई है उसे यूज़ करना हो, मैं वो भी डाल देती हूँ। मतलब बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि वो दाल का टेस्ट आता है। मेरे चावल बच जाते हैं तो मैं पीस कर चीले में डाल देती हूँ। तो आपको मतलब एक इसी तरह से हेल्दी चीला आपका बन जाएगा और आपकी जो भी चीज़ें हैं वो भी इस्तेमाल हो जाएंगी। खैर आज तो मैंने आपको सत्तू और oats का चीला बताया है, उसके बेनिफिट्स भी बताए कि वो हमारे शरीर के लिए कितना हेल्दी है। कंसिस्टेंसी भी मैंने आपको दिखा दिया कि ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए चीले के लिए, ना ज़्यादा एकदम मतलब हमें मोटा आटा चाहिए ना ज़्यादा पतला, मीडियम चाहिए, लेकिन चीला हमारा आराम से बन जाता है। ख़ास करके नॉनस्टिक तवे पे बहुत जल्दी बनता है, दूसरे पैन में भी बनता है। अगर आप उसमें थोड़ा सा ऑयल लगा के रख दोगे, दो घंटा पहले ग्रीस करके उसको अच्छे से लग रख दोगे तो उसमें चीला चिपकेगा नहीं आपका। तो दोस्तों आज की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन पे मुझे फीडबैक भी दीजिएगा कि आपका चीला कैसे बना, क्या बना। कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझसे पूछिएगा, ट्वेंटी फोर आवर्स में आपको उसका जवाब देती रहूँगी। चलिए आज के लिए फिर इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट ऐसे ही व्लॉग्स पर, ऐसे ही अच्छे अच्छे रेसिपीज़ के साथ, अच्छे अच्छे व्लॉग्स के साथ, हेल्दी डिशेस के साथ, ओनली ऑन Disha's Hub पर। Till then stay fit, stay healthy, love you all, bye, take care.